तो हेलो टू एवरीवन, जय हिंद और मैं आपका स्वागत करता हूं defence adda247 के इस प्लेटफॉर्म के ऊपर। मेरा नाम है अतुल धीमान और मैं आपके लिए लेकर आ गया हूं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक आप सभी स्टूडेंट्स के लिए। सो फाइनली हमने एक और अपना एयरफोर्स स्टेशन, उसको, उसकी जो नींव है वो रख दी है और ये जो एयरफोर्स स्टेशन है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट लोकेशन के ऊपर बनाया जाएगा, राइट। इस एयरफोर्स स्टेशन का नाम है दीसा एयरफोर्स स्टेशन और ये एयरफोर्स स्टेशन में हम लोग देखेंगे कि कैसे इस एयरफोर्स स्टेशन का इंपॉर्टेंस है, कैसे कैसे इसमें बाधाएं आई इसको आप फाइनल अप्रूवल करने से पहले पहले, और ये एयरफोर्स स्टेशन हमारे देश के कौन-कौन से इंपॉर्टेंट एरियाज हैं जिनका सीधा-सीधा प्रोटेक्शन करेगा, राइट। सो ये एयरफोर्स स्टेशन जो है अभी रिसेंटली हमारे जो प्रधानमंत्री हैं उन्होंने इसकी फाउंडेशन रखी और ये एयरफोर्स स्टेशन जो है this is in Deesa in Banaskantha district of Gujarat, right. तो हमारा जो वायुसेना है उसकी ताकत अब और भी ज्यादा पावरफुल हो चुकी है, उसकी ताकत जो है और भी ज्यादा बढ़ चुकी है, राइट। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस एयरफोर्स स्टेशन के बारे में जानने की, राइट। चलिए, सो ये आ, हाँ जी, सबसे पहली बात तो ये है कि ये एयरफोर्स स्टेशन में सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि इस एयरफोर्स स्टेशन का जो एरिया है ये एरिया स्ट्रेटेजिकली बड़ा ही इंपॉर्टेंट एरिया है, राइट। यहां पे आप देखेंगे कि ये एरिया लगभग 130 किलोमीटर दूर पाकिस्तान जो देश है उससे सिर्फ और सिर्फ 130 किलोमीटर दूर है। मतलब कि अगर अगर हमें कल को पाकिस्तान के ऊपर अटैक करना है, क्योंकि पाकिस्तान जो है उसका कोई पता चलता नहीं है, सो वो कभी भी किसी भी टाइम पे हमारे ऊपर अटैक करेगा तो हम लोग उसका मुंह तोड़ जवाब देंगे। तो उस मुंह तोड़ जवाब के दौरान जो है इस एयरबेस का बहुत अच्छे से स्ट्रेटेजिकली बहुत तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है, क्योंकि ये एयरबेस जो है पाकिस्तानी सीमा से सिर्फ और सिर्फ 130 किलोमीटर की दूरी पे है, राइट। सो ये बहुत ही अच्छा हम लोग रिटेलिएशन कर सकते हैं जब भी पाकिस्तान कुछ थोड़ी बहुत चुटपुट सी हरकतें करेगा, राइट। तो चलिए इसके बारे में और ज्यादा अच्छे से पढ़ते हैं। ओके, now इससे पहले मैं आपको बता देता हूं बच्चों, त्योहारों का माहौल चल रहा है। इस त्योहार के माहौल में Adda247 आपके लिए ऐसा ऐसा फायदा लेकर आया है जो शायद ही आपको कभी मिलने को मिलेगा। सबसे पहली न्यूज़ तो ये है, अगर के बच्चों को नहीं पता तो मैं आपको बता देता हूं कि आपने गूगल तो इस्तेमाल किया होगा, है ना। हम भी आपको कहते हैं जब भी आपको कोई चीज़ पढ़नी है, समझनी है, गूगल खोलिए और गूगल आपको सब कुछ देगा। गूगल सब कुछ आपके बारे में जानता है, ये हम लोग कहना गलत नहीं होगा, राइट। सो गूगल जो है, जो गूगल के साथ जुड़ जाता है, गूगल के साथ जिसकी एसोसिएशन होती है, मतलब गूगल इतना ट्रस्टवर्दी है तो उसके साथ भी जितने भी ऑर्गेनाइजेशन की आज तक एसोसिएशन रही है वो भी ऑर्गेनाइजेशन ट्रस्ट के लायक है। और मैं आपको कमाल की बात यह बताता हूं कि एशिया के अंदर पहली बार, एशिया के अंदर पहली बार गूगल ने इन्वेस्ट किया है एक एजुकेशन प्लेटफॉर्म के अंदर, और वो कोई और नहीं, वो Adda247 है। और गूगल ने जितना भी इन्वेस्ट किया है वो हम लोग क्या उसका करने वाले हैं, उसका एक मेजर हिस्सा आपके डायरेक्ट बेनिफिट के लिए होगा। वो मेजर हिस्सा आपके डायरेक्ट बेनिफिट में कैसे होगा कि आपको 10 करोड़ का एक स्कॉलरशिप दिया जा रहा है आपको, मतलब आप सभी को। आप ऐसा नहीं कि टेस्ट ऑर्गेनाइज करके स्कॉलरशिप दिया जाएगा जिसके मार्क्स अच्छे आएंगे, नहीं, इट इज फॉर एवरीवन। ये स्कॉलरशिप हर बच्चे के लिए है। हमने ये स्कॉलरशिप किस तरीके से हम लोग दे रहे हैं, सिंपल चीज है, हमारे जितने भी कोर्सेज हैं, टॉप कोर्सेज हैं, लाइव कोर्सेज हैं, इनफैक्ट अभी CDS और AFCAT का नया अभी शुरू हो चुका है, ये कोर्स लाइव कोर्स चल रहा है। इन सारे कोर्सेज के अंदर आपको आज के टाइम का सबसे ज्यादा किफायती और सबसे ज्यादा कम प्राइस मिलेगा। देखिए पंद्रह सौ, पंद्रह सौ, दो हजार का Defence Ka MAHA Pack, अगर कोई बच्चा है जो तैयारी करना चाहता है और वो डिफेंस आ, मतलब मल्टीपल एग्जाम की तैयारी करना चाहता है, defence Mahapack is the best option for you. कितने का? 2000 का। कितने टाइम तक? एक साल तक नहीं, दो साल तक, मतलब डबल वैलिडिटी यहां पे आपको मिल रही है। डबल वैलिडिटी, एक साल नहीं दो साल तक आपको ये मिलेगा, ठीक है। CISF ये, ये सारे बैचेस जो है आपको जितना भी है वो डबल वैलिडिटी के साथ मिलेगा और सबसे कम प्राइस में मिलेगा। अब आप बोलेंगे सर ये मतलब कैसे, कैसे मिल सकता है, हमें ये चाहिए, है ना। ऑब्वियसली आप जो है ये 2000 1500 आज के टाइम पे, इतनी महंगाई के टाइम पे इट्स लाइक बहुत नॉर्मल चीज है, है ना। अगर आप पटाखे खरीदोगे नहीं या दिवाली पे बहुत ज्यादा खर्चा वर्चा हो जाता है, वो उसमें से कम करके अपने करियर के लिए थोड़ा इन्वेस्ट कर दोगे तो ये गलत डिसीजन नहीं होगा। तो आप बोलेंगे सर इसका प्रोसेस बताइए जल्दी से जल्दी। तो प्रोसेस ये है बच्चों, आपने कुछ नहीं करना, तीन स्टेप्स में आपने काम करना है। Adda247 की ऑफिशियल जो एप्लीकेशन है वो डाउनलोड कर लीजिए अपने फोन में। आपने वो डाउनलोड कर लिया, उसके बाद आपने डिफेंस के कैटेगरी, कैटेगरी में जाके कोई भी यहाँ पे कोर्स सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप Defence Ka MAHA Pack, जो कि मैं एडवाइस करता हूँ क्योंकि बच्चा CDS, CAPF, AFCAT, Agniveer, ये एग्जाम्स की मल्टीपल एग्जाम्स की तैयारी कर रहा है, तो आप क्या करेंगे, इन मल्टीपल एग्जाम्स को चूज कर लेंगे Defence Ka MAHA Pack के द्वारा। और यहाँ पे आपको एक रेफरल कोड लगाना है, because without referral code आपको ये इतना प्राइस जो है नहीं मिलेगा, मैं आपको बता देता हूं। तो आपको रेफरल कोड लगाना है और उस रेफरल कोड के बेसिस पे आपको ये डिस्काउंट मिलेगा। And referral code is Y five eight eight. ये रेफरल कोड आप याद रखिएगा, this referral code is for everyone, हर किसी के लिए ये रेफरल कोड है वाई फाइव एट एट। और इतना ज्यादा डिस्काउंटेड प्राइस जो है आपको कहीं पर भी नहीं मिलेगा। आपको इस प्रोसेस के थ्रू जो है वाई फाइव एट एट के थ्रू रेफरल कोड लगाइए and it is good to go. आपको ये सारे कोर्सेज सबसे अफोर्डेबल प्राइसेस में मिलने वाले हैं। सो आप शुरुआत कर दीजिए अपनी पढ़ाई की, और इस पढ़ाई में अब कोई भी बाधा नहीं आएगी। सबसे बड़ी बाधा बच्चों के लिए होती थी पैसे, और ये 2000 का जो कोर्स है 2 साल के लिए, अब कोई बच्चा एक्सक्यूज नहीं बोलेगा कि हाँ सर मेरे को मुश्किल आ रही है, राइट। तो this is what we can provide you best, right. चलिए अब ये तो बात हो गई, अब हम लोग कंटेंट की बात करते हैं। नाउ ये जो, अ, आपको मैं बता रहा हूं कि, अ, ये जो दीसा एयरबेस है इसकी फाउंडेशन स्टोन तो रख दी गई है, राइट, लेकिन इसके पीछे बहुत बड़ा इतिहास है, पीछे हिस्ट्री है, बैकग्राउंड है। शुरू से ही सरकार को पता था कि हमें जो है पाकिस्तानी सीमा से एक लगता हुआ एयरबेस बहुत जरूरी है बनाना, क्योंकि पाकिस्तान को कोई पता नहीं है कब क्या कुछ कर दे। और हमारा जो, आ, कुछ कं-, आ, कुछ स्टेट्स हैं जैसे कि गुजरात हो गया, गुजरात आपको पता है कि गुजरात किस तरीके का हमारे लिए इंपॉर्टेंस रखता हुआ स्टेट है। सारी की सारी इंडस्ट्रियलाइजेशन, सारा का सारा पैसा जो है देश का बहुत ज्यादा जो कंट्रीब्यूशन है पैसे, देश में जितना भी जीडीपी है उस जीडीपी में सबसे बड़ा जो कंट्रीब्यूशन होता है वो गुजरात का होता है, महाराष्ट्र का होता है। हमें ऐसे एरियाज को प्रोटेक्ट करना बहुत जरूरी था। अब पाकिस्तान का कोई भरोसा नहीं, वो तो सीधा एकदम अटैक करेगा, तो वो सीधा गुजरात पे अटैक करेगा। तो हमारे को एक शील्ड की जरूरत थी, ये गवर्नमेंट को पहले से ही पता था। और ये गवर्नमेंट जो थी that was Vajpayee government 2000, अ, के टाइम पे। तो वाजपेयी गवर्नमेंट को पता था कि हाँ इस तरीके से एयरबेस चाहिए एंड हमें कुछ करना ही पड़ेगा इस एयरबेस को लाने के लिए, ठीक है। सो अल्टीमेटली क्या हुआ कि वाजपेयी गवर्नमेंट ने तो अप्रूवल दे दिया, लेकिन फिर गवर्नमेंट चेंज हो गई और फिर आई यूपीए गवर्नमेंट, राइट, मतलब कांग्रेस पार्टी आ गई, कांग्रेस गवर्नमेंट आ गई। अब मैं उनको कोई हम लोग उस पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं कर रहे कि क्रिटिसाइज करेंगे सरकार को, ये है वो है, बट ये 14 साल तक ये जो डिसीजन था कि एयरबेस चाहिए, एयरबेस चाहिए, ये, अ, अटका रहा ड्यूरिंग द यूपीए गवर्नमेंट।
उसके बाद क्या हुआ कि जब बीजेपी गवर्नमेंट आई, 2017 की बात कह रहा हूं मैं, 2017 में इसी जगह पे ये दीसा जो है जहां पे बनासकांठा डिस्ट्रिक्ट है गुजरात का, यहां पे बहुत बड़ी क्या आई, फ्लड आई, मैसिव फ्लड्स जो है यहां पे आए। जैसे ही यहां पे मैसिव फ्लड्स आए तो बहुत ज्यादा नुकसान हुआ, लोगों को बचाना सबसे बड़ी प्रायोरिटी था, है कि नहीं, सबसे बड़ी प्रायोरिटी था। सो, जो हमारे उस टाइम पे डिफेंस मिनिस्टर थी निर्मला सीतारमन जी और प्रधानमंत्री जी ने, उन्होंने बोला कि जो उस टाइम पे जो एयर चीफ मार्शल थे बी एस धनोआ साहब, उनको बोला कि आप जल्दी से जल्दी अपनी वायुसेना का इस्तेमाल कीजिए और यहाँ पे जो लोग हैं उनको सेव कीजिए, यहाँ पे जो क्षति हुई है उसको मतलब थोड़ा क्षति प्रिवेंट कीजिए, बचाइए नुकसान होने से। तो बी एस धनोआ साहब ने अपने जितने भी रिसोर्सेज थे उनका इस्तेमाल किया, लेकिन कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं इस एरिया में जो आपदा आई और उससे नुकसान हुआ उसको बचा नहीं सके, है ना, बहुत नुकसान हुआ, राइट। तो वो नुकसान इसलिए भी हुआ क्योंकि उस जगह पे, किस जगह पे, ये जो हमारा बनासकांठा जो जगह है यहाँ पे हमारा कोई प्रॉपर एयरबेस नहीं था। देन वी रियलाइज कि यार अब पैसा लगाना पड़ेगा, अब हमें चाहिए ही चाहिए एयरबेस। क्यों? पहली बात तो वहां पे एरिया में लोगों को नौकरियां मिलेंगी, सुरक्षा मिलेगी, आ, बहुत सारी चीजें होती हैं जब कोई सरकारी स्टैब्लिशमेंट लगती है। इसके अलावा पाकिस्तान को भी एक एकदम हम लोग रही सही रहेंगे रिटेलिएट करने के लिए। तो देन निर्मला सीतारमन मैम ने आ, उन्होंने अल्टीमेटली जो है अप्रूवल लिया, अल्टीमेटली उन्होंने अप्रूवल लिया एंड दस हजार मतलब लगभग जो है एक हजार करोड़ का अप्रूवल लिया इनिशियल, और डिसाइड किया कि अब ये एयरबेस बेस जो है स्टैब्लिश किया जाना चाहिए। तो समझ आ गया। तो this was what the whole story behind this airbase, right. चलिए अब नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं इसके सिग्निफिकेंस की। देखिए इसका जो सिग्निफिकेंस है मैं आपको बता रहा हूं कि जैसे हमने बात की सिग्निफिकेंस की, पहले भी बात की थी मोटे तौर पे, तो मैं वही आपको बता रहा हूं कि ये जो एयरबेस होगा ये भारतीय वायुसेना को एक बहुत जबरदस्त तरीके से रिटेलिएट करने का मौका देगा। ऑफेंसिव कैपेबिलिटीज जो है इस एयरबेस में आ जाएंगी, इस एयरबेस से आ जाएगी। दूसरी बात यह है कि आपको पता है कि गुजरात कितना ज्यादा हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, है ना। गुजरात एक ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी है जो भारतीय जीडीपी के अंदर बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन करती है। पाकिस्तान अगर कल को अटैक करता है वो सीधा गुजरात पे करेगा, गुजरात की इकोनॉमी जो व्यवस्था है उसको तोड़ेगा ताकि देश हमारा you know GDP खराब हो जाए, राइट। तो इस चीज को मद्देनजर रखते हुए भी हम गुजरात, महाराष्ट्र और पूरे उस जगह पे वेस्टर्न साइड में बहुत अच्छे से प्रोटेक्ट कर सकते हैं इस एयरबेस के द्वारा। इसके अलावा अगर बात की जाए तो ये एयरबेस जो है पाकिस्तान को मुंह तोड़ जवाब देने के लिए भी पूरा का पूरा सक्षम होगा, राइट। चलिए तो ये पॉइंट हो गया क्लियर। अब नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं एयरबेस की बात कर रहे हैं, एयरफोर्स स्टेशन की बात कर रहे हैं, तो बाकी एयरफोर्स स्टेशन के ऊपर भी जानना जरूरी है क्योंकि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये इंपॉर्टेंट है। स्टैटिक जीके, स्टैटिक डिफेंस जीके पूछी जाती है। अब देखिए इंडियन एयरफोर्स जो है अभी करंटली देखा जाए तो ऑपरेट कर रही है सेवन एयर कमांड्स, सात एयर कमांड्स को ऑपरेट कर रही है, राइट, ठीक है। तो हर कमांड जो है वो हेड करता है air officer commanding in chief of the rank of air marshal, right. तो एयर मार्शल जो होते हैं वो हर कमांड को हेड करते हैं, जैसे लेफ्टिनेंट जनरल आर्मी कमांड्स को हेड करते हैं, वैसे ही एयर मार्शल जो है इन कमांड्स को हेड करते हैं, air chief, air marshal, right. चलिए अब नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं ये कौन-कौन सी कमांड्स हैं, ये आप ध्यान से देखिएगा बिकॉज यहां से पहले भी सवाल कई बार पूछे गए हैं। सो, कौन-कौन सी कमांड्स है जो बात करते हैं। अच्छा, ये कमांड्स के अंदर ना बहुत सारे एयरफोर्स स्टेशंस आते हैं, राइट। जो दीसा बनने वाला है वो भी इसी के अंदर आएगा। तो अभी फिलहाल हमारे पास साठ एयरफोर्स स्टेशंस हैं ऑल ओवर इंडिया, और ये एयरफोर्स स्टेशंस को ग्रुप किया गया है अलग-अलग कमांड्स के अंदर, और हर कमांड को हेड करता है एयर मार्शल, ठीक है। और हर कमांड के बारे में आपको जानना जरूरी है कि ये कमांड कहां पे है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल पूछा जाता है। सो, सबसे पहले बात करें तो वेस्टर्न एयर कमांड जो है वो नई दिल्ली में है। कहां पे है? न्यू दिल्ली में वेस्टर्न एयर कमांड, एक सवाल पूछा जाता है। Then is eastern air command, वो कहां पे? शिलोंग में है। उसके बाद सेंट्रल एयर कमांड जो है वो कहां पे है? इलाहाबाद प्रयागराज में है। सदर्न एयर कमांड कहां पे? तिरुवनंतपुरम, जो कि त्रिवेंद्रपुरम, त्रिवेंद्र, त्रिवंद्रम भी इसको कहा जाता है ना। फिर साउथ वेस्टर्न एयर कमांड जो है वो गांधीनगर गुजरात में है। ट्रेनिंग कमांड जो है वो बेंगलुरु में है। मेंटेनेंस कमांड नागपुर में है। और लार्जेस्ट अगर एयरफोर्स स्टेशन की बात करें, लार्जेस्ट एयरफोर्स स्टेशन की, सो वो है हिंदन, जो कि उत्तर प्रदेश में है। लेकिन इस बार जो एयरफोर्स डे ऑर्गेनाइज किया गया वो यहां पे नहीं ऑर्गेनाइज किया, वो किया सेक्टर सेवन सुखना लेक में, चंडीगढ़ में ये एयरफोर्स डे जो है ऑर्गेनाइज किया गया था। तो ये सारे कमांड्स हैं जो आपने याद रखना है। अगर वेस्टर्न की बात करें नई दिल्ली में है, ईस्टर्न की बात करें शिलोंग में है, सेंट्रल की बात करें तो प्रयागराज में है, सदर्न की बात करें तिरुवनंतपुरम में है, साउथ वेस्टर्न की बात करें तो गांधीनगर में, ट्रेनिंग कमांड की बात करें तो बेंगलुरु में है, मेंटेनेंस की बात करें तो नागपुर में है, है ना। तो ये याद होना बहुत जरूरी है। क्लियर हो गया? सो, इसी के साथ आई थिंक हमारा कंटेंट जो है हमने पढ़ लिया है। इसी के साथ मैं आपसे अलविदा लेता हूं और uh, शुरुआत कर दीजिए। और त्योहार क्या माहौल है तो मैं आपको wish you all the very best of luck and अपना एंजॉय कीजिए। uh, इस त्योहारों के माहौल में बढ़िया सा अपना एंजॉयमेंट कीजिए, बट साथ ही साथ जो ये जो छोटे मोटे लेक्चर्स हैं इनको भी लगाइए और नॉलेज लीजिए और आगे बढ़ते रहिए, ठीक है। सो मैं आपसे अब अलविदा लेता हूं। Wish you all the very best of luck. Thank you and Jai Hind. Thank you.